Hey everyone, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ आलू की बहुत ही सिंपल सब्ज़ी, पर बहुत ही टेस्टी बनते हैं। बिना लहसुन प्याज के सब्ज़ी बनते हैं। आप चाहें तो इसे व्रत में भी बना सकते हैं, चाहें तो आप अपने बच्चों के हस्बैंड का लंच बॉक्स के लिए भी बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चटपटे बनते हैं। आपको आलूओं को अच्छे से उबाल लेना है। उबालने के बाद में पील कर लीजिए और उसके बाद में कढ़ाई में तेल डाल लीजिए। तेल आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं सब्ज़ी के लिए, सरसों का तेल हो या फिर कोई भी तेल आप खाते हो वो तेल आप यूज़ कर सकते हो। पर तेल को आप अच्छे से गर्म कर लीजिएगा और उसके बाद में पील किए हुए आलूओं को आप डाल दीजिए और अच्छे से इसे फ्राई करना है। इस तरीके से कट करते हुए आप देख सकते हो, जिस भी चीज़ से आप चला रहे हो उस चीज़ से आप कट करते जाइए और इसे भूनते जाइए। सारे आलू के पीसेस में चित्तियाँ दिखनी चाहिए। अच्छे से इसे फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम आपको हाई रखना है ताकि अच्छे से फ्राई हो जाए। आप चाहें तो आलूओं को हाथों से तोड़ के भी डाल सकते हैं या फिर इस तरीके से डाल दीजिए और कट करते जाइए, चलाते जाइए, भूनते जाइए मेरी तरह, क्योंकि हमें आलूओं को एक जैसा नहीं रखना है, मतलब अनइवन शेप में ही अच्छा लगता है और इसका टेक्सचर अच्छा आता है। आपको एक बराबर आलूओं के पीसेस को नहीं रखने हैं, तो इसी वजह से आप जैसे तैसे इस आलूओं को तोड़ लीजिए या फिर इस तरीके से कट करते जाइए, चलाते जाइए, भूनते जाइए। अब इसे आप अच्छे से भून लेना है। बहुत अच्छे से आप भूनिएगा। गैस की फ्लेम आपको हाई रखना है यहाँ पे। और उसके बाद में इसे हम निकाल लेंगे। तेल इसमें बहुत ही कम ऑब्जर्व होता है, तो आलूओं को जब हाई फ्लेम पे हम फ्राई करते हैं ना तो तेल इसमें बहुत कम लगता है। तो इस तरीके से हमने आलूओं को फ्राई करके निकाल लिया है। कढ़ाई में ऐड कर दिया एक छोटा चम्मच तेल और तेल गर्म होने के बाद में हम ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच जीरा। जीरा को थोड़ी देर के लिए आप चटका लीजिए, बहुत ज़्यादा काला नहीं करना है, बस थोड़ा सा चटका लें। उसके बाद में इसमें ऐड कर दें बारीक कटा हुआ हरी मिर्च। मिर्च अपने तीखे के अकॉर्डिंग रखिएगा, जितना भी आपको तीखा पसंद हो उस हिसाब से हरी मिर्च यहाँ पे ऐड करें आप। साथ में ऐड कर दिया हमने यहाँ पे करी पत्ता और टमाटर। एक मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने इस तरीके से कट करके ऐड कर दिया है। अब उसके बाद में यहाँ पे हम ऐड करेंगे मसाले, जिसमें मैं ऐड कर रही हूँ धनिया जीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, साथ में ऐड करेंगे हल्दी पाउडर। अगर आप व्रत के लिए सब्ज़ी बना रहे हैं तो इसमें से जो भी मसाले आप ना खाते हो व्रत में उसे स्किप कर दीजिएगा। जैसे हल्दी पाउडर बहुत लोग नहीं खाते, मिर्ची पाउडर नहीं खाते, तो जो भी आप ना खाते हो स्किप कर दीजिएगा। और उसके बाद में हमने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया था। हाई फ्लेम रखना है आपको यहाँ पे। और फिर यहाँ पे हम ऐड कर देंगे नमक। नमक ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डाला है गरम मसाला, बहुत कम डाला है। और उसके बाद में जो हमने आलू फ्राई करके रखे थे वो ऐड कर देंगे। फ्लेम आपको हाई रखनी है यहाँ पे। और उसके बाद में इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद में दो मिनट के लिए आप ढक्कन लगा के सब्जी को रख दीजिए ताकि अच्छे से मसालों के साथ में ये फ्लेवरफुल हो जाए जो हमने आलू ऐड किए हैं।
मसालों के साथ में अच्छे से रस, रच बस जाए। और जो आलू के टुकड़े मुझे थोड़े बड़े लग रहे थे ना, उसको मैं फिर से यहाँ पे कट कर रही हूँ, क्योंकि ये मैं बना रही हूँ अपने बच्चे के टिफ़िन के लिए। तो बच्चों के लिए छोटे टुकड़े ही सही रहते हैं, उनको खाने में आसानी रहता है। तो इसी वजह से इस तरीके से मैं कट कर रही हूँ कि उनके एक बाइट में एक पीस आ सके। इस तरीके से मैं इसे कट कर रही हूँ। तो आप इस बात का भी ध्यान रखें कि किस लिए आप बना रहे हो। अगर लंच बॉक्स के लिए बना रहे हो, अपने बच्चों के लिए स्पेशली लंच बॉक्स के लिए बना रहे हो ना, तो फिर आलू के टुकड़े आप उसी हिसाब से रखें, आलू के पीसेस उसी हिसाब से रखें। दो मिनट के लिए मैंने यहाँ पे ढक के छोड़ दिया था सब्ज़ी को और उसके बाद में यहाँ पे मैंने एक बार अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस की फ्लेम यहाँ मैंने बंद कर दी है क्योंकि सब्ज़ी हमारी हो चुकी है। तो इसे निकाल लेंगे हम प्लेट में और उसके बाद में धनिया पत्ती से हम इसे गार्निश कर लेंगे। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। बहुत सिंपल सी सब्ज़ी है पर बहुत ही टेस्टी बनी है। आप यकीन जानिए, आप बना के देखिए, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए उम्मीद करूँगी रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। पहली बार मेरे चैनल पे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ये सब्ज़ी बना के ज़रूर देखिएगा। मेरे कहने पे आप सबको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, स्पेशली बच्चों को तो बहुत ही अच्छा लगने वाला है।